तो हेलो दोस्तों, abc coaching YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। झारखंड बोर्ड मैट्रिक व इंटरमीडिएट बोर्ड परीक्षा 2024 में जो विद्यार्थी फेल हो चुके हैं तो आप सभी को पास होने के एक और मौका देने जा रही है। जी हां दोस्तों, झारखंड एकेडमिक काउंसिल अर्थात jac board की तरफ से ऑफिशियली नोटिस जारी किया गया है, जो कि आप हमारे स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। मैट्रिक व इंटरमीडिएट बोर्ड परीक्षा 2024 में जो विद्यार्थी एक सब्जेक्ट में फेल हुए हैं या दो सब्जेक्ट में फेल हो गए हैं, तो आप मुझे कॉमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप कौन सा सब्जेक्ट में फेल हुए हैं और कितने सब्जेक्ट में फेल हुए हैं, उनका नाम भी आप लोग जरूर बताइएगा। आप कौन से स्ट्रीम से हैं यह भी आप मुझे शेयर जरूर कीजिएगा। देखिए बच्चों, आपका जो है एक सब्जेक्ट में फेल हुए या आप दो सब्जेक्ट में फेल हैं या आप तीन सब्जेक्ट में फेल हैं, तो इस स्थिति में आपको एक और मौका jac board जो है पास होने के लिए दे रही है। और साथ ही बच्चों, आपका जो रिजल्ट है उस रिजल्ट से जो है आप संतुष्ट नहीं है तो फिर से जो है आप पुनरीक्षण करा सकते हैं, यानी कि Re-Checking करवा सकते हैं। इसको लेकर बहुत बड़ी गुड न्यूज आई है, जो कि इस वीडियो में आपको संक्षेप में बताने वाला हूं। वीडियो काफी इंफॉर्मेटिव है, वीडियो को लाइक अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। देखिए बच्चों, आप हमारे स्क्रीन पर देख सकते हैं अकेडमिक की ओर से जो है ये ऑफिशियली नोटिस जारी किया गया है। यहाँ पे विज्ञप्ति संख्या देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे देखिए लिखा है कि वार्षिक माध्यमिक एवं इंटरमीडिएट विज्ञान वाणिज्य एवं कला संकाय परीक्षा 2024 के पुनरीक्षण के संबंध में आवश्यक सूचना, और इस सूचना में क्या कुछ बताया गया है इसके बारे में आपको यहाँ पे डिटेल में आपको बताने वाला हूं। देखिए बच्चों, आगे यहाँ क्या लिखा है कि एतद द्वारा वार्षिक माध्यमिक एवं इंटरमीडिएट विज्ञान वाणिज्य एवं कला संकाय यानी कि साइंस, कॉमर्स और आर्ट्स स्ट्रीम के परीक्षा 2024 से संबंधित सभी छात्र छात्राओं, अभिभावकों एवं विद्यालयों, महाविद्यालयों, प्लस टू विद्यालयों के प्रधानाध्यापकों, प्राचार्यों को सूचित किया जाता है कि वार्षिक एवं इंटरमीडिएट, देखिए मैट्रिक और इंटरमीडिएट के साइंस, कॉमर्स और आर्ट्स संकाय यानी कि विज्ञान, वाणिज्य और कला संकाय परीक्षा 2024 में जो छात्र छात्रा अपने विषय या विषयों के प्राप्तांक से से जो है संतुष्ट नहीं है, यानी कि जो आपका रिजल्ट आया है, ठीक है, जो आपका रिजल्ट आया है उस रिजल्ट से आप जो है संतुष्ट नहीं है तो आप उस स्थिति में स्क्रूटनी कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ लिखा है कि जो छात्र जो है अपने प्राप्तांक से संतुष्ट नहीं है वे स्क्रूटनी के लिए अपना आवेदन जो है दिनांक 2/5/2024 से 17/5/2024 तक जो है झारखंड एकेडमिक काउंसिल के ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से ऑनलाइन जमा कर पाएंगे। देखिए दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज है। आप रिजल्ट से संतुष्ट नहीं है, आप जो है स्क्रूटनी कराना चाहते हैं, Re-Checking करवाना चाहते हैं, तो आप 2 मई से लेकर जो है 17 मई के बीच जो है आप ऑफिशियल वेबसाइट से के माध्यम से ऑनलाइन जो है फॉर्म जमा कर पाएंगे। देखिए बच्चों, आगे यहाँ पे लिखा है कि स्क्रूटनी के लिए आवेदन जमा करने की तिथि जो है वो निबंधित होगी, यानी कि जो है जो इस प्रकार से यहाँ पे दिया गया है। देखिए किस प्रकार से आप लोगों को जो है ऑनलाइन आवेदन फॉर्म जो है जमा कर पाएंगे। देखिए बच्चों, सबसे पहले जो है आपको परिषद यानी कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल का जो ऑफिशियल वेबसाइट है w w dot jac dot jac.jharkhand.gov.in उस पर आप लोगों को जाना है। उसके बाद दोस्तों आपको जो है स्क्रूटनी के लिए दे प्रपत्र में अपना जो है पंजीयन करेंगे, ठीक है, अपना जो है रजिस्ट्रेशन करेंगे एवं जो है वेबसाइट पर उपलब्ध दिशा निर्देश के अनुरूप जो है आवेदन प्रपत्र भरेंगे। आप क्लास टेंथ के हैं या आप क्लास ट्वेल्व के हैं और क्लास ट्वेल्व में आप कौन सा स्ट्रीम से हैं, साइंस के हैं, कॉमर्स के हैं, आर्ट्स के हैं, जो भी आप स्ट्रीम से रखे हैं और जिस जिस सब्जेक्ट का जो है स्क्रूटनी कराना चाहते हैं, जिस सब्जेक्ट में आप फेल है उसको जो है Re-Checking कराना चाहते हैं, तो उसके दिशा निर्देश के अनुरूप जो है आप लोग आवेदन प्रपत्र जो है भरेंगे। उसके बाद दोस्तों दूसरा पॉइंट दिया गया है कि प्रत्येक सैद्धांतिक विषय जो आपका मौलिक विषय है, ठीक है, जो आप साइंस वाले हैं तो आपका हो गया फिजिक्स और केमिस्ट्री, मैथ, ठीक है, आप जो है पीसीबी रखे होंगे तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी। अगर आर्ट्स के होंगे तो आपका हिस्ट्री होगा, पॉलिटिकल साइंस होगा, ज्योग्राफी होगा। आप कॉमर्स से होंगे तो अकाउंटेंसी होगा, बिजनेस स्टडी होगा, ठीक है, और इकोनॉमिक्स होगा, ई टी होगा। तो इस प्रकार से जो मौलिक आपका सैद्धांतिक विषय है और जो है उसका पुनरीक्षण शुल्क जो है माध्यमिक परीक्षा के लिए देख सकते हैं यहाँ पे दिया गया है। जो क्लास टेंथ वाले हैं उसके लिए जो है प्रत्येक विषय में जो सैद्धांतिक विषय है उनके लिए जो है चार सौ पचास रुपये यानी चार सौ पचास रुपये का जो है यहाँ पे फीस रखा गया है। साथ ही दोस्तों इंटरमीडिएट परीक्षा के लिए चाहे आप आर्ट्स के हैं, साइंस के हैं और मैंने सब्जेक्ट जो बताया है उसमें से किसी एक बच्चे जो है विषय में आप फेल हैं, किसी एक विषय में आप फेल हैं या दो विषय में फेल हैं, तीन विषय में फेल है, Re-Checking कराना चाहते हैं तो प्रत्येक सब्जेक्ट का जो है सात सौ पचास रुपये जो है सिर्फ ऑनलाइन माध्यम से जो है देख आपको करना होगा, यानी कि आपको जो है पे करनी होगी। देखिए बच्चों आगे यहाँ पे लिखा है कि स्क्रूटनी जो है मात्र सैद्धांतिक परीक्षा अर्थात उत्तर पुस्तिका के माध्यम से आयोजित परीक्षा के लिए ही मान्य होगा। प्रैक्टिकल एवं इंटरनल असेसमेंट में प्राप्त अंकों की स्क्रूटनी पर विचार नहीं किया जाएगा। दोस्तों आपका जो मुख्य सब्जेक्ट है, जो आपका थ्योरी में आप फेल है, देखिए आप जो है थ्योरी में आप फेल हैं तो उस स्थिति में आप किसी भी स्ट्रीम से हैं, थ्योरी में आप फेल हैं, तैंतीस प्रतिशत से कम अंक आया हुआ है, या आप जो है जो भी अंक आप लोगों का रिजल्ट बना हुआ है थ्योरी में जो है जितना भी अंक आप लोगों को मिला है उस अंक से आप संतुष्ट नहीं है तो उस स्थिति में जो है आप स्क्रूटनी करा सकते हैं। देखिए यहाँ पे साफ साफ बताया गया है कि प्रैक्टिकल के लिए और इंटरनल असेसमेंट के लिए जो है स्क्रूटनी पर विचार नहीं किया जाएगा, यानी कि प्रैक्टिकल इंटरनल असेसमेंट के लिए स्क्रूटनी नहीं होती है। देखिए बच्चों आगे यहाँ पे बताया गया है कि स्क्रूटनी में मात्र निम्न बिंदुओं पर ही विचार किया जाएगा। देखिए जब आप स्क्रूटनी कराते हैं ना तो उसमें जो है कुछ मुख्य बातें होती है जिस पर जो है गंभीरता से जो है jac board लेती है। और देखिए यहाँ पे बताया गया है कि अंदर के पृष्ठों में नियोजित अंक अगर मुख्य पृष्ठ पर अंकित नहीं है तो उसे मुख्य पृष्ठ पर अंकित करते हुए योग में सुधार किया जाएगा। यानी कि अगर मान के लिए किसी एक विषय में आप हिस्ट्री में हैं, हिस्ट्री का मान के चलिए आपका जो है उनचालीस अंक ही आया हुआ है और आपको लगता है कि नहीं इसमें जो है आपका जो है कम से कम दोस्तों मान के चलिए इसका जो है 69 आना चाहिए, तो अगर आप यहाँ पे स्क्रूटनी करते हैं ना तो इसमें अगर मान के चलिए कि आपका अंक जो उत्तर पुस्तिका जो है जांच किया गया था, आपकी जो कॉपी आपने जो लिखा है उसमें अगर योग में अगर थोड़ी सी गड़बड़ी हुई है, कुछ भी गड़बड़ी हुई है, तो उसको सुधार करके आपका जो है यहाँ पे जो योग करने के बाद जो प्राप्त होगा उसको जो है हाईलाइट किया जाएगा और आपके रिजल्ट में अपडेट कर दिया जाएगा। देखिए दूसरा पॉइंट दिया गया है कि अगर कोई प्रश्नोत्तर बिना मूल्यांकन से रह गया है, जो भी क्वेश्चन का आंसर आपने दिया है उसे जो है मूल्यांकन करते समय वह जो है मूल्यांकन नहीं हो पाया है, उसकी जांच नहीं हो पाया है, तो उसका मूल्यांकन किया जाएगा, उसका जांच किया जाएगा। और देखिए अगला पॉइंट लिखा है कि अंकों का योग अगर सही नहीं है, देखिए अंकों का योग जो भी आपका प्रश्न दिया गया है उसका जो आपका जो अंक मिला है वो अंकों का योग अगर सही नहीं है तब उसमें जो है सुधार किया जाएगा। ठीक है, ये मैंने आपको पहले भी बताया है कि सुधार होने के बाद जो है आपका जो मार्कशीट है उस पर अपडेट कर दिया जाएगा। ठीक है, देखिए आगे बच्चों यहाँ पे लिखा है, दूसरा पॉइंट में दिया गया है कि स्क्रूटनी के लिए आवेदन देने वाले छात्रों को स्पष्ट किया जाता है कि स्क्रूटनी के तहत मूल्यांकित मूल्यांकित प्रश्नों का पुनर्मूल्यांकन नहीं किया जाता है, यानी कि जिसका जो है मूल्यांकन हो चुका है, जिसका अंकों का योग जो है पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया गया है, तो उसका फिर से जो है दोबारा चेकिंग नहीं किया जाता, उसका पूर्ण मूल्यांकन नहीं होता है, जिससे अंक वृद्धि की संभावना कम रहती है। ठीक है, यानी कि अंकों की बढ़ने की संभावना जो है कम हो जाता है। एतत् यहाँ पे बताया गया कि वार्षिक परीक्षा 2024 के अनुत्तीर्ण छात्रों को सलाह दी जाती है कि स्क्रूटनी के फलाफल की प्रतीक्षा किए बिना संपूर्ण यानी कि कंपार्टमेंटल परीक्षा 2024 अथवा वार्षिक परीक्षा 2025 के लिए परीक्षा आवेदन प्रपत्र भर सकते हैं। यानी दोस्तों यहाँ पे साफ साफ ये बताया गया है कि जो विद्यार्थी फेल हो चुके हैं, मान के चलिए एक विषय में फेल हुआ है, दो विषय में फेल हुआ है, तो आप स्क्रूटनी नहीं कराना चाहते हैं तो आप जो है स्क्रूटनी के अलावा जो है आप संपूरक परीक्षा यानी कंपार्टमेंटल परीक्षा में जो है आप जो है भाग ले सकते हैं। कंपार्टमेंटल परीक्षा का फॉर्म का जो है डेट जल्द ही आने वाला है और दोस्तों इसका फॉर्म भरने के बाद फिर फिर से जो है उस सब्जेक्ट का आप एग्जाम देंगे और जो उस सब्जेक्ट में आपका अंक आएगा उसे आपके मार्कशीट पर जो है अपडेट कर दिया जाएगा। और मैंने लाइव में लाइव आकर जो है इसके बारे में सारा चीज़ मैंने आपको बताया हुआ था। देखिए बच्चों आगे यहाँ पे लिखा है कि निर्धारित तिथि के बाद आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा और निर्धारित तिथि के बाद अथवा डाक या कोरियर, ईमेल या अन्य किसी माध्यम से भेजा गया स्क्रूटनी हेतु आवेदन प्रपत्र स्वीकार नहीं किया जाएगा। और यह जो अपडेट आया हुआ है यह दोस्तों आप देख सकते हैं, ये जो है कल ही ये इस पर जो है जैक के चेयरमैन के द्वारा, जैक के सचिव के द्वारा, अध्यक्ष के द्वारा जो है यह जो है निर्णय लिया गया था और आज इसे जो है पब्लिश किया गया है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जैक के आदेश से जो है, अध्यक्ष के आदेश से हस्ताक्षर दिया गया सचिव का, झारखंड अधिविद्य परिषद रांची की ओर से ये जो है ऑफिशियली अपडेट आया हुआ है। तो दोस्तों आप जो है इस डेट को याद रखिएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे जो आवेदन प्रपत्र भरने की जो तिथि जारी कर दी गई है, आप सप्लीमेंट्री या कंपार्टमेंटल एग्जाम देना चाहते हैं या स्क्रूटनी का एग्जाम जो है करना चाहते हैं, Re-Checking करवाना चाहते हैं, तो 2 मई से दोस्तों आप लोगों का जो है ये फॉर्म भराना शुरू हो जाएगा, जो कि 17 मई तक फॉर्म भराया जाएगा। इस दिनांक में आप लोगों को फॉर्म हर हाल में भर लेना है। अगर दोस्तों आप इसमें जो है नहीं भर पाते हैं तो उसके बाद आप भरेंगे तो आपका मान्य नहीं होगा। ठीक है, तो दोस्तों इसमें क्या होता है कि 100% आप जो है स्क्रूटनी करते हैं ना, तो ये चांस हमेशा रहता है नाइन परसेंट चांस रहता है कि आपका रिजल्ट में जो है बूस्ट होता है, आपका रिजल्ट जो है सुधारा जा सकता है। या अगर आपका मान के चलिए एक विषय में आप फेल हो गए हैं, दो विषय में फेल हो गए हैं, कंपार्टमेंटल एग्जाम दे रहे हैं, तो इसमें ये हमेशा ये चांस रहता है कि आपका जो है रिजल्ट जो है अच्छा हो जाता है, ठीक है, यानी कि अच्छा रिजल्ट बन जाता है। तो दोस्तों इस तरह से जो है आपको इस वीडियो में अच्छे से आपको समझा दिया है कि यह अपडेट जो है आप सभी के लिए बहुत बड़ी अपडेट है, स्क्रूटनी के लिए भी और आपके कंपार्टमेंटल एग्जाम के लिए, रीचेकिंग के लिए। तो इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ जो है शेयर जरूर कीजिएगा और अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ताकि इसी प्रकार के आप लोगों को अपडेट मिलती रहे और हम आगे भी इसी प्रकार से आप लोगों का हेल्प करता रहूँ।